नमस्कार, SUPER KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ laung lata, क्योंकि ये सबको बहुत पसंद आता है। गुजिया खाते खाते आप ऊब गए होंगे तो आप laung lata भी बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं। ये देखिए मैंने किशमिश लिया है, 25 ग्राम किशमिश है और ये ड्राई कोकोनट है। इसको हम ग्रेट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से बहुत आसानी से ये ग्रेट हो जाता है। ये देखिए हो गया है, बिल्कुल तैयार हो गया हमारा ड्राई फ्रूट। ये देखिए 200 ग्राम मैंने मावा लिया है, इसको अच्छे से मैंने भून लिया है। अब इसी में हम शुगर पाउडर डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। अगर आपके पास शुगर पाउडर नहीं है तो आप मिक्सी के जार में आप डाल के इसको पीस लीजिए। ये देखिए अब थोड़ा सा और डाल देते हैं, कुछ हल्का लग रहा था। आप अपने हिसाब से चीनी डालिएगा। अब इसी में हम मेवा को भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो इस समय इलायची पाउडर भी डाल सकती हैं। ये देखिए हमारा फिलिंग तैयार हो गया है। अब हम आटा देख लेते हैं। ये वही वाला आटा है जो हमने गुजिया बनाया था। अब इसको हम इस तरह से लोइयाँ तोड़ लेंगे छोटी-छोटी और हल्का सा चिकना करके हम पूरियाँ बनाएंगे। बहुत मोटा नहीं बनाना है, पतला पतला हमको पूरियाँ बनानी है। ये देखिए इस तरह से, ये इतना पतला होना चाहिए। अब इसी में हम अपने हिसाब से फिलिंग को डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये देखिए अब साइड में हम स्लेरी को लगाएंगे। स्लेरी मैंने बताया था जिस तरह से हमने गुजिया में बनाया था उसी तरह इसको मैं लगाकर बस चिपका देंगे इस तरह साइड साइड से, और इधर भी लगा देंगे। ये देखिए इसके ऊपर से इस तरह से चढ़ा दीजिए और फिर इधर भी लगा दीजिए किनारे किनारे, और फिर इसके ऊपर से इसको दबा के बस चिपका दीजिए और इसी के ऊपर इसको भी इस तरह से दबा दीजिए बस। अब इसी में हम लौंग को लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा laung lata तैयार हो गया है। इसे खुलेगा भी नहीं। अब बाकी का सारा मैंने बना लिया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बिल्कुल लो फ्लेम में हम इसको फ्राई करेंगे। अब ये हल्का एकदम गुनगुना घी है, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करेंगे। इस तरह से 3 से 4 मिनट हमको बिल्कुल लो फ्लेम में इसको फ्राई करना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से करने से बहुत अंदर तक ये अच्छे से सिक जाएगा। ये देखिए अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया से ये बन गया है। अब हम चाशनी बनाते हैं। जिस कटोरी से मैंने 1 कटोरी चीनी लिया है और उसी कटोरी से आधी कटोरी हम पानी लेकर इसकी चाशनी बना लेंगे। ये देखिए अब इसी में डाल देंगे थोड़ा सा बिल्कुल फूड कलर। अगर आपके पास केसर के धागे हैं तो डाल दीजिए। अब इसको चला लेंगे अच्छे से।
और इसी में हम इलायची पाउडर डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बस अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये चिपक रहा है। बस ये तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब इसी में हम डाल देंगे। तीन से चार मिनट एक साइड हम से छोड़ देंगे और फिर उसको तीन से चार मिनट बाद हम फिर से इसको पलट देंगे और फिर ये चारों तरफ अच्छे से ये अब्जॉर्ब हो जाएगा चाशनी। ये देखिए इस तरह से इसको तीन से चार मिनट मैंने छोड़ दिया था, ये अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया है। अब इसको निकाल दीजिए। ये देखिए, और अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना है तो ऊपर से आप इस तरह से चाशनी डाल लीजिए।
ये देखिए हमारा laung lata कितना बढ़िया तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you.